नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। दक्षिण भारतीय फिल्मों के सुपरस्टार रजनीकांत की तबीयत गुरुवार को खराब हो गई। उन्हें चेन्नई के कावेरी अस्पताल में भर्ती कराया गया। टॉलीवुड ट्रेंड एनालिस्ट रमेश बाला के मुताबिक रजनीकांत की पत्नी लता ने कहा है कि यह थलाइवा का चेकअप चल रहा है। रजनीकांत के फैंस ने उनके जल्द स्वस्थ होने की दुआ करना शुरू कर दी है। रजनीकांत हर साल रेगुलर चेकअप के लिए भी एक बार अमेरिका जरूर जाते हैं। इस बार वे 18 जून को अमेरिका गए थे और वहां तीन हफ्ते रुके थे। उन्हें पहले ही चेकअप के लिए अमेरिका जाना था, लेकिन कोविड लॉकडाउन और फिल्मों की शूटिंग के कारण ऐसा संभव नहीं हो पा रहा था। 9 जुलाई को रजनीकांत वापस इंडिया लौटे थे। गौरतलब है कि रजनीकांत का 2016 में अमेरिका में किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था। पिछले साल दिसंबर में रजनीकांत की सेहत खराब हो गई थी, जिसके चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। 70 साल के रजनी को ब्लड प्रेशर में उतार चढ़ाव और थकान की शिकायत थी। खराब सेहत के चलते ही उन्होंने पिछले साल पॉलिटिक्स में एंट्री का फैसला टाल दिया था। वह पोंगल पर अपनी पार्टी लॉन्च करने वाले थे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। रजनी ने कहा था कि वे खराब सेहत के बावजूद राजनीति में आने का ऐलान कर वीरता नहीं दिखाना चाहते, अपने समर्थकों को भी परेशान नहीं करना चाहते। साथ ही कहा, इस फैसले से फैंस को निराशा होगी, लेकिन मुझे माफ कर दीजिए। सुपरस्टार रजनीकांत को तीन दिन पहले ही दिल्ली में दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस दौरान उन्होंने अपने दोस्त और बस ड्राइवर राज बहादुर को धन्यवाद कहा था, जिनकी वजह से वो फिल्मों में आए थे। ये अवार्ड एक साल की देरी से घोषित हुआ है, क्योंकि पिछले साल कोरोना महामारी के चलते ऐसा नहीं हो सका था। अवार्ड से एक दिन पहले खुद रजनीकांत ने भी सबसे बड़े दिन को लेकर सोशल मीडिया पर अपनी खुशी जाहिर की थी। इसके साथ ही उन्होंने बेटी सौंदर्या विश्वकन की उपलब्धि को भी शेयर किया था। हालांकि उन्हें इस बात का दुख भी था कि उनके गुरु कैबी उन्हें पुरस्कार प्राप्त करता देखने के लिए जीवित नहीं है। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर, आप देखते रहिए इन खबर।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।